आपने भक्तों की मननतें सुनी होंगी, लेकिन बिहार के उपमुख्यमंत्री समराट चौधरी की मननत ने सबका ध्यान खींचा। चलिए जानते हैं क्या थी ये मननत और क्यों उन्होंने अयोध्या की यात्रा की बिहार के उपमुख्यमंत्री समराट चौधरी ने प्रतिग्या ली थी कि नितीश कुमार को मुख्यमंत्री पद से हटा कर ही अपनी पगड़ी मुरठा खोलेंगे. जब नितीश कुमार भाजपा के साथ गठ बंधन कर बिहार के मुख्यमंत्री बने तो समराट चौधरी ने अपनी प्रतिग्या पूरी करने के लिए अयोध्या की यात्रा की वहाँ पहुँचकर उन्होंने अपने सिर के बाल मुंडवाएं और मुरठा रामला को समर्पित कि समराट चौधरी ने अयोध्या पहुचकर सर्यू तटपर स्नान किया और फिर सर्यू नदीसे रामला के दरबार तक पध्यात्रा की इस यात्रा में उनके साथ उनके समर्थक भी थे चौधरी ने यह प्रतिग्या नितीश कुमार के इंडिया गठ बंधन से जुडने के बाद ली थी उन्होंने तय किया था कि वे नितीश कुमार को मुख्यमंत्री पद से हटाने के बाद ही अपनी पगडी खोलेंगे जब नीतीश कुमार NDA गठ बंधन में वापस आ गए और 28 जन्वरी को शपत ली तब समराथ चौधरी ने अयोध्या जाकर अपनी मुरेठा रामला को समर्पित की मुरेठा उनक्यों समर्पन करने आया हूँ और पुछले दो साल से हम लोग लगातार विहार में एक अभियाद चलाकर हिंडी गठ बंधन के सरकार को हटाना था और आदरी नितिस कुमार जी ने 28 जन्वरी को वो गठ बंधन चोड़कर हमारे साथ मुक्मंत्री हुए और हम लोग मुक्मंत्री बनाने के बाद यह हम लोगों ने तई किया कि अयोध्या जाकर परभुस्री राम के चर्णों में इसको समर्पित करने का काम करूँगा कोई यदि सोच रहा है तो अत्यानी दुर्भागपूर्ण है उन रूप से बिहार की जन्ता ने भी 75% से अधिक सीटे भी हमको जिताने का काम किया और साथे साथ महा गटवंदन अब पुरी तरह कंफ्यूजन में ना रहे पुरी तरह NDA एकजूट होकर बिहार में 40 की 40 सीट और अगले साल जो विधान सवा का चुना होगा उसमें 243 में 200 से अधिक सीटे जिताने का काम किया है बिहार की जनता ने उन्हें 75 परसेंट से अधिक सीटों पर जीत दिलाई है उन्होंने विपक्ष पर हमला करते हुए कहा कि इंडिया गटबंधन को कंफ्यूजन में नहीं रहना चाहिए अगली बार बिहार में एक जुट होकर 40 में से 40 सीटें जीतेगी और विधान सभाचुनाव में 243 में से 200 से ज्यादा सीटें हासिल करेगी लोकल 18 के लिए अयोध्या से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट